मेरा नाम है चाया प्रतिभाखेलवार आप लोगों के बैलाजी फिकल्टी स्वागत करती हूँ आपके अभिप्षा एजुकेशन पर एक्सिलेंस पर तो बच्चो आज हम कक्षा ग्यारवी का कक्षा ग्यारवी का अध्याय आठ पढ़ने वाले हैं अध्याय में आपको क्या मिलेगा बच्चो कोशिका और संरचना और उसके कारे के बारे में हम देखेंगे बच्चो कि कोशिका होती क्या चीज है संरचना उसके देखेंगे और उसके कारियों के बारे में समझेंगे तो बच्चों आप सभी को पता है कि समस्त यारी की समस्त प्रकार की प्रिथी मग पर पाये जाने वाले जीव जन्तु जितने भी जीव जन्तु हैं जैसे पेड़ पौधे हैं वो सभी किस से मिलकर बने हुए हैं कोशिका से मिलकर ही बने होते हैं देख लेजे अपने आपको ही देखिए आप खुद सोचिए कि आप किस से उत्पन हुए हैं तो बच्चों मैं बता दूँ जितने भी प्रित्री पर जियू हैं आप हम पेर पौध हैं इवन कुता बिल्ली शेर जितने भी आप देख रहे हो चाहे हम बैक्टीरिया की बात करे अमीबा आप देखते हो पैरा मीश्यम देखो ये सारे किस से मिलकर बने हैं बच्चों कोशिका से ही मिलकर के ही बने हुए हैं तो चलिए हम उसी के बारे में अध्यन करने वाले हैं कि कोशिका क्या होती है तो हम बता दें बच्चों जितने भी सजीव होते हैं वो कोशिका स समझोगे कि प्रोकेटिक कोशिका क्या होता है यू केटिक कोशिका क्या होता है हम एक एक चीज को पूरा डेटेल से बताएंगे ठीक है तो यहां पर मैंने कोशिका के बारे में बात की तो कोशिका क्या होता है बच्चों मैं बता दूँ जीवों की सरचनात्मक एवं क्रियात पत्मक इकाई को हम कोशिका कहते हैं सभी को पता है जीव जो होते हैं कोशिका से ही मिल करके ही बने होते हैं तो हम इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों इसके रूप रेखा के बारे में जानते हैं कोशिका क्या होती है इसके बारे में हम पढ़ेंगे कोशिका की ख चलिए बच्चो तो हम स्टार्ट करते हैं कोशिका के बारे में तो मैं बता दूँ बच्चो सबसे पहले कोशिका का अध्यन कोशिका का अध्यन कहलाता है बच्चो साइटो लौजी यह हम इसी को कहते हैं कोशिका विज्ञान कहते हैं बच्चो अभी हम कोशिका का ही अध्यान करने वाले हैं तो इसी अध्यान को हम क्या बोलते हैं साइटो लौजी कहते हैं याद रखिए आपको हिंदी नाम से जादे यहां पर साइटो लौजी शब्द का प्रयोग बार-बार होने वाला है साइटो लौजी क्लियर है तो यह तो साइटो लौजी होगी बच्चों ये आपको याद रखने कभी भी पूछता है प्रश्ण में कि कोशिका के अध्यन को हम क्या कहते हैं तो आप बताओगे क्या कहते हैं साइटो लौजी या कोशिका विज्ञान कहा जाता है तो कोशिका क्या होती है बच्चों जैसा कि मैं ने पहले ही कहा सजीवों के शरीर की रचनात्मक या क्रियात्मक इकाई कहलाती है क्या कोशिका कहलाती है यानि कि समस्त जो जीव होते हैं वो किस से मिलकर बने होते हैं कोशिका से ही मिलकर बने होते हैं देखें यहां पर आपको डाइगरम में भी दिखाई दे रहा है यह करें तो वो दोनों के दोनों क्या कहलाते हैं कोशी का कहलाते हैं इस प्रकार से हम इसको परिभाशा के तौर पर भी लिख सकते हैं सजीवों के सरीर की रचनात्मक या सन रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को हम कहते हैं क्या कोशी का कहते हैं ठीक है चलिए शैल सब्द जो है यानि कि कोशी का जो सब्द है सैलूला सब्द से मिलकर के बना है बच्चो ध्यान रखिएगा कि कोई भी कोशी का है या सैल जो है लैटिन के सैलूला स शब्द से मिलकर बना हुआ है इसका अर्थ क्या हुआ इस सेलूला शब्द का क्या अर्थ होगा एक छोटा सा कमरा होता है क्या होता है एक छोटा सा कमरा ठीक है यानि कि ऐसा समझे यह पूरा प्रिथ्वी है तो यहां पर एक हम छोटा सा कमरा बना देते हैं इसी छोटे से कम कमरे को हम क्या कह दिए क्या सैल कह दिए अब यह चोटा-चोटा कमरा जो मिल करके क्या बनाया है उत्तक यानि कि कोशिका से मिल कर क्या बनता है बच्चो उत्तक का निर्मान होता है इसलिए यहां पर एक छोटे से कमरे की बात की गई है चलिए अब हम इसके खोज की बात करें कोशिका कि हम खोज की बात करते हैं तो सबसे पहले कोशिका की किस ने की थी तो ध्यां रखिए इस कोशिका की खोज की थी किसने Robert Hooke ने very important है बच्चो Robert Hooke क्योंकि हमेशा ये आपके question में पूछा जाता है कोशिका की कुछ किस ने की थी तो आप बताओगे क्या Robert Hooke सन भी पूछा गया है बच्चो किसी किसी exam में 1665 आप याद रखोगे इस प्रश्न को ठीक है ये प्रेश्ण में पूछा जाता है कि कोशिका की खोज किस ने की थी तो रॉबर्ट हुक ने सन 1665 इसवी में की थी तो देखें ये हैं आपके रॉबर्ट हुक ठीक है चलिए हम देखें तो इसके बारे में कुछ नॉलेज ले लेते हैं बच्चों मैं बता दूँ कि जब कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने उन्होंने कैसी कोशिका को लिया तो उन्होंने लिया था मृत कोशिका की ख कार्क लगा होता है जो कि लकड़ी का बना होता है इस कार्क को अपने माइक्रोस्कोप में देखा तो इस प्रकार से छोटे-छोटी संरचना के रूप में में दिखाए दिया ठीक है तो उन्हों ने ही सबसे पहले कोशिका का खोज किया जो कि कॉर्ख की कोशिका थी ठीक है जस्ट इसके बाद एक और साइन्टिस्ट आये बच्छो उसका नाम है एंटोनी वॉन लिवें होक एंटोनी वन लिवेख होग जिन्हों ने जीवित कोशिका की खोज की थी सन 1774 में देखे बच्चों हमने पहले देखा कि सबसे पहले खोज किस नहीं की थी कोशिका की रोबर्ट हुग ने लेकिन कैसी मृत कोशिका की खोज की थी मृत कोशिका की थी और किसमें कौर्क की कोशिका की खो की थी लेकिन जो नेक्स्ट आपके साइंटिस्ट आये एंटोनी वेन ल्यूविन होग उन्होंने जीवित कोशिका की खोज की थी उन्होंने कैसे की थी मृत और इन्होंने कैसे की यानि कि ल्यूविन होग ने जीवित कोशिका की खोज की थी प्लियर है तो यह जब साइंटि भीर कोशिकायैं तर्था सुक्राणू का सुछमय दर्सी के द्वारा अध्यान किया था देखिए जब रॉबर्ट थे थे तो कौर कि कोशिकाओं का अध्यान किये थे लेकिन जैसे हैं ल्यूविन हॉख आप कब नौ साल के बाद नौ साल के बाद जब ये साइंटिस्टाइल यूइन होग उन्होंने जीवित सबसे पहले तो जीवित कोशिका का अध्यान किया तो इस जीवित कोशिका में क्या क्या लिया उन्होंने एक कोशिकी जीव एक कोशिकी जीव के बारे में भी अध्यान किया अध्यन किया यह सारे के सारे कैसे हैं बच्चो जीवित कोशिका होती है उन्हों ने जीवित कोशिका में कोशिका की खोज की ठीक है चली हम बात करते हैं आप केंद्रक के खोज की तो बता दूँ बच्चो के रॉबर्ट ब्राउन रॉबर्ट ब्राउन देखिए यह की थी 1831 में ये बहुत बार पूछा गया है बच्चो एक तो कोशिका की खोज किस ने की थी रोबर्ट हुक ने तो कन्फ्यूज आपको नहीं होना है रोबर्ट हुक और रोबर्ट ब्राउन दोनों ही अलग-अलग साइंटिस्ट होते हैं बच्चो रोबर्ट हुक जो है कोशिका के अंदर एक केंद्रक होता है बच्चो कोशिका के-अंदर केंद्रक होता है इसकी खुच किस ने की थी इसकी खोज की थी रोबर्ट ब्राउन ने चलिए आगे देखें अब आते हैं कोशिका सिध्धांत की तरफ सेर्थ थियोरी की तरफ तो बता दू बच्चों यह वेरी इंपॉर्टेंट है थियोडोर स्वान और मैथियस जैकप स्लाइडन यह दो ऐसे साइंटिस्ट है जिन्हों ने कोशिका सिध्धांत सेर्थ थियोरी का प्रतिपादन किया था यह बहुत बार पूछा गया इसका सन भी पूछा उसके नाम भी पूछे है कि कोशिका जो सिध्धांत है कोशिका सिध्धांत जो है किस साइंटिस्ट ने दिया था तो थियोडोर स्वान और मैथियस जैकप यह ऐसा न दिए था Sawn और Sliden ने तो इसका पूरा नाम है थीयोडोर स्वान और मैथियस जैकप Sliden ये देखिए ये हैं आपके साइनटिस्ट थीयोडोर स्वान और ये हैं आपके मैथियस जैकब स्लाइड इन तो चलिए हम इसके बारे में चर्चा करते हैं कि कोशिका सिधान किस प्रकार से दियें तो मैं बता दू बच्चों जितने भी पादप कोशिका होती है जन्तु कोशिका होती है ये सारे की सारे कैसे होते हैं बहु कोशिकी जीव होते हैं बहु कोशिकी अर जितने भी पादप कोशिका है जन्तु कोशिका होती है वो एक ही कोशिका से मिलकर नहीं बने होते वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं तो अगर हम इसकी बात करें कोशिका सिध्धांत में इसका क्या रोल रहा यानि कि ये सैंटिस्ट कोशिका सिध्धांत में क् और कहा ये सारे पादब कोशिका से ही मिलकर बने होते हैं यानि ये प्लान कोशिका के बारे में अध्यन किया और ये के सभी कैसे बने हुए कोशिकाओं से ही मिलकर बने होते हैं वैसे ही अब मैथियस लाइडन की अगर हम बात करें तो इन्होंने कहा कि जितने भी जन्तु हों वो कोशिकाओं से ही मिलकर के बने होते हैं तो कोशिका सिध्धान्त का मेर मकसक था बच्चों इन्हों ये दोनों ही साइंटिस ये बताना चाहते थे कि पादप हो जाहे जन्तु हो सभी के सरीर की हम बात करें तो सरीर किस से मिलकर बना होता है, कोशिकाओं से ही मिलकर बने होते हैं, तथा उनके द्वारा उत्पादित पदार्थ से ही बने होते हैं, क्लियर है, तो आपको ये समझ आ रहा होगा, चलिए हम रडोल्फ विर्चो की बात करते हैं, एक और सैंटेस आ गया, रडोल्फ विर् कोशिकाएं जो है पहले से उपस्थित कोशिकाओं से ही बनी होती है इन्होंने कहा कि चलिए भाइ जो कोशिका सिध्धान था तो किस ने दिया था यह तो स्वान और स्लाइडन ने दिया था तो इन्होंने क्या बताया था कि सभी कोशिक जो होते हैं सभी जीव जो होंगे पादप चाहे हो चाहे जन्तु की हम बात करें जितनी भी आपके जीव होते हैं वो सारे के सारे कोशिका से ही मिलकर बने होते हैं या तो अनेक उनके द्वारा उत्पारित पदार्थों से ही बने होते हैं लेकिन जब विर्चो आए उन्होंने कहा भाई आप सही कह रहे हैं लेकिन समझ ये कोशिकाएं जो है पहले से ही उपस्थित कोशिकाओं से ही बनती है इस चीज का आपको ध्यान रखना है इन्होंने कहा किसने रडोल्फ विर्चो ने ही कहा था कि भई पहले से उपस्थित जो कोशिकाओं रहेंगी ठीक है पहले से उपस्थित कोशिकाओं यानि कि अगर ये पुराने कोशिका हैं तो नए कोशिका का निर्मान किस से होगा ये नए कोशिका का निर्मान जो है पुराने कोशिकाओं से ही होता है यानि कि पहले से उपस्थित कोशिकाओं से ही इन नए कोशिकाओं का निर्मान होता है किसने कहा रडोल्फ विर्चो ने इसके हम कुछ और बात करते हैं बच्चो तो आधुनिक कोशी का सिध्धान्त की हम बात करते हैं यहां पर एक और लाइन आप समझेगा आधुनिक कोशी का सिध्धान्त तो आधुनिक कोशी का सिध्धान्त क्या होती है बच्चो आधुनिक कोशी का सिध्धान्त इससे ये पता चलता है कि स और एक ये भी आपको point समझाया कि नई कोशिका ये जो नई कोशिका बनेगी बच्चो पुरानी कोशिका या पूरवर्ती कोशिका के विभाजन से ही बनती हैं यानि कि हम बात करें दो कोशिका की बात करते हैं एक होता है क्या पूरवर्ती कोशिका और ये क्या हो गई नई को हुआ है पूरवर्ति कोशिकाओं से ही हुआ है यानि कि पूरवर्ति कोशिकाओं का जब विभाजन हुआ तब ये कोशिका बनी क्या नई कोशिका बन चुकी है तो इस प्रकार से हम देखे कि कोशिका क्या होती है कोशिका की खोज किस ने की थी यह वैरे इंपॉर्डेंट ट होती हैं और यह किस से मिलकर बने होती है तो सेल सब्ढ़ है Latin के सब्ढ़ेस बना होता है प्लियर है तो आई होँप आपको ये डिसकरबरी जो है या फिर ये खोड जो है जितने सान्टिस्ऴिक बारे में अध्ल किया है उसके बारे में आपको समझ आ गया होगा तो हम इसके बारे में थोड़ा सो और चर्चा करते हैं बच्चों मैं एक और बात बताना चाहूंगी कि कोशी का जब हम जब भी पढ़ते हैं तो हमको ग्यात होना चाहिए कि सबसे छोटी कोशी का कैसी होती है और कौन सी होती है इसक से बड़ी कोशी का कौन सी होती है इसके बारे में भी हम अध्यान करती हैं चलिए मैं इसके बारे में थोड़ा सा नौलेज दे दूं कि अयदी आपको कभी पूछ लिया जाए कि सबसे छोटी कोशी का कौन सी है और सबसे बड़ी कोशी का कौन सी है सबसे लंबी कोशी का कौन तो बच्चों आपको ग्यात होना चाहिए कि समस्त यानि कि सामानिता देखा जाए तो कोशिकाओं का जो आमाप होता है अगर हम सामानिता कोशिका को देखेंगे तो कोशिका का आमाप जो है 0.25 μू से लेकर 90 cm तक होता है लगभग इतने ही आपके आमाप में आपको दिखाई देते हैं चले हम सबसे छोटी कोशिका की बात करें तो सबसे छोटा जियो या सबसे छोटी कोशिका है आपका माईको प्लाजमा यदि मैं सबसे छोटी कोशिका की बात करूं सबसे छोटी कोशिका की अगर मैं बात करूं तो आपको ग्यात होना चाहिए कि माईको प्लाजम ठीक है माईको प्लाजमा जो है सबसे छोटी कोशिका होती है और मैं बोलूं कि सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है तो आपको ग्याद होना चाहिए बच्चों की सुतुर मुर्ग का अंडा अब मैं बात करती हूं किसकी सबसे बड़ी कोशिका की अगर मैं बात करूं तो य यह है आपका सुतर मुर्ग का अंडा ठीक है सुतर मुर्ग का अंडा क्लियर है चलिए यह कभी-कभी पूछता है कि बताइए कोशी का सबसे छोटी कोशी का कौन सी होती है तो आप बताओगे क्या माइको प्लाजमा सबसे छोटी कोशी का कौन सी होती है तो आप बताएंगे क या सुतुर मुर्ग का अंडा यदि कभी ये पूछा गया कि सबसे लंबी कोशी का कौन सी होती है सबसे लंबी कोशी का कौन सी होती है तो आपको पता ही होगा बच्चों आप सुरू से ही पढ़ते जा रहे हैं कोशी का के बारे में थोड़ा सा ग्यात हो गहीं तो आपको पत कि तंत्रिका कोशिका तंत्रिका कोशिका जो है वो सबसे लंबी कोशिका मानी जाती है तो इस तरह किसे कोशिकाओं का आमाप होता है सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है सबसे लंबी कोशिका कौन सी होती है तो इस प्रकार हमने देखा कि कोशिका की खोज क्या होती है कोशिका होती क्या चीज है आगे के next lecture में हम पढ़ने वाले हैं बच्चो क्या उसके प्रकार के बारे में कि कोशिका कितने प्रकार की होती है चलिए आज के लिए इतना काफी है next lecture में हम पढ़ेंगे कोशिका के प्रकार के बारे में यदि आप को कोई चीजी समझ ना आए तो आप मुझे अब मेरे लाइप शेशन आओंगी मैं जब तो आप मुझे बता सकते हैं तो मैं आपको वहाँ पर शॉर्ट अट करूँगी कोई बीज़र ना हो तो मैं इसको क्लियर कर दूँगी ठीक है ठैंक यू लन्हां आप झालओी ठीक है ठाउट है तो क्य थिसुझऑी आप कर दो along कर दो आपको यूचल चालवी को गयज़की है तेवेarat कर दो रगने हैं KLAB